हेलो स्टूडेंट, बहुत दिन हो गए आपसे मुलाकात किए हुए, है ना। पिछले बार जब लॉकडाउन लगा था तब तो मैं चैनल बनाया था और आपसे ऑनलाइन के माध्यम से जुड़ा था, ठीक है। तो अब से फिर से लॉकडाउन का जो है शुरुआत हो चुका है, प्रोसेस लगभग लगता है कि फिर रेगुलर हो ही जाएगा, ठीक है। तो हम लोग फिर से चालू कर रहे हैं, ऑनलाइन हम लोग आएंगे और पढ़ेंगे, है ना। जो भी सिलेबस है वो कंप्लीट करेंगे हम लोग, ठीक है। लेकिन आज हम इंटरेस्टिंग बात ये बताने वाले हैं स्टूडेंट कि आज हमारे चैनल पे एक बेहतरीन इंग्लिश के टीचर आने वाले हैं, उन्हें मैं बुला कर लाया हूँ, बहुत ही फेमस है यहाँ हज़ारीबाग में, ठीक है। तो आप उनसे मुलाकात करेंगे और सीखेंगे कि इंग्लिश को कैसे इजी वे में हम लोग पढ़ सकते हैं, सीख सकते हैं। बहुत ही फ़नी आपको लगेगा, ठीक है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट यही करूँगा कि आप हमें जैसा प्यार देते हैं सर को भी प्यार देंगे और उनके चैनल, अपना भी चैनल है, उसे सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है। तो मैं, मैं आ, सर का नाम बताता हूँ, मिस्टर फयाज़ आलम, ठीक है। तो सर आ रहे हैं, ठीक है जी, thank you.
Hello friends, morning to you all. My name is Fayyaz, an English language trainer and career counselor. आजकल हम लोग जो है वो इंग्लिश के मीडियम का, if you talk about the English fields, अगर आप इंग्लिश फील्ड के बारे में जिक्र करते हैं तो देखते ही है कि हम लोग का जो है वो, उसे क्या बोलते हैं, इंथुजियाज्म कह सकते हैं उसे हम लोग, एक एनर्जी आजकल बहुत लो हो गया, कम हो गया। अब जैसे मान लीजिए होता है ना आजकल स्टूडेंट उधर से आया, गुड मॉर्निंग, ऐसे गुड मॉर्निंग करता मॉर्निंग करता समझ नहीं आता है कि नहीं। तो हम लोग का उत्साह का कमी हो गया। आज हम लोग जो है वो कई तरह की चीज़ें आज डिस्कस करने वाले हैं और सीखने वाले हैं। इसमें से बहुत सारा चीज़ है। इंग्लिश में क्या है कि hi hello how are you fine thank you beautiful लड़की कर गई चुल, वो तो सबको जानता ही है कि नहीं। बट प्रॉब्लम ये है कि कॉमन सा एरर जो होता है वो बहुत सारे बच्चों को जो है वो प्रॉब्लम होता है टू अंडरस्टैंड। क्या है, जैसे हमने यहाँ एक वर्ड लिखा है बी यू टी, तो इसे अगर आप प्रोनाउंसिएट करेंगे, आप इसे बोलेंगे, उच्चारण इसका क्या होगा, तो बी यू टी बट होता है सब कोई, चलिए ठीक। अब अगर हम लिखें यहाँ पी यू टी तो ये क्या है, तो ये पुट है। अब हमें समझ नहीं आ रहा है कि बी यू टी अगर बट है तो पी यू टी पट का नहीं होता, या पी यू टी पुट है तो बी यू टी बूट का नहीं होता। <laughs> बूट प्रॉब्लम है। तो ये कब बूट होता है, मतलब कब बट क्यों होता है या पुट क्यों होता है, ये हम लोग जो है वो डिस्कस करेंगे। कभी कभी देखिएगा कि सी से का भी होता है और सी से सा भी होता है, होता है ना। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम बोलें सिटी, तो सिटी में सा हो रहा है, मगर C A T cat, C से का भी हो रहा है, सी से सा भी हो रहा है, लेकिन नहीं। और भी कई सारे चीज़ है जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं इस आज के वीडियो में।
और स्पेशली ये जो सी को सा कब पढ़ते हैं और सी को का कब पढ़ते हैं। तो यहाँ पे three words I am going to write over you, it's I E it's Y. ये तीन ऐसा वर्ड है, है कि नहीं, अल्फाबेट का तीन ऐसा वर्ड है। अगर सी के बाद, सी के बाद अगर ये तीनों वर्ड कोई भी आता है तो हम इसे जो है वो सा पढ़ेंगे, वरना इसके अलावा कोई भी वर्ड आ जाए तो इसे हम लोग जो है वो का पढ़ेंगे। कैसे देखते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम बोले सी I T Y, तो इसे क्या पढ़ेंगे? तो इसे सिंपल सा बात है, सी के बाद आई है, सी आई यानी सा, ये होता है सिटी, किटी नहीं होता है कि नहीं। अब वही अगर हम बोलें सी ए टी, तो ना ही सी के बाद ना ही आई है, ना ही ई है, ना ही वाई है, तो हम लोग जो है वो इसे पढ़ते हैं सा या का, ये होता है हमारा का, it's cat. देखिए सी के बाद आई है तो हो गया सिटी, और वो वरना इसे सी के बाद ए है तो कैट हो जाएगा। अब आपको ये वीडियो में जो है वो कमेंट सेक्शन में एक एग्जाम्पल हमें सी, सी को सा कब पढ़ते वो बताना है और सी को का कब पढ़ते वो बताना है, है कि नहीं। ये तो हो गया भाई सी को आ, आ, सा और का कब पढ़ते। दूसरा बात ये कि पी यू टी पुट और B U T but, put होता है तो बुट क्यों नहीं होता, ये हम लोग जो है वो बाद में पढ़ेंगे। फिलहाल कॉमन जो डेली यूसेजेस सेंटेंसेस है उस पर हम लोग आज कुछ जिक्र करने वाले हैं। तो जिक्र ये करने वाले हैं आज, जैसे अक्सर कभी-कभी होता है हम लोग पार्टी में चले गए या कहीं और चले गए तो होता है कि हम बोलते हैं ना थोड़ा सा घसको प्लीज़, इस अब क्लास में ही बच्चा लोग बैठा हुआ है, अब हमको ही बैठना है तो बोलते हैं थोड़ा सा घसको प्लीज़, तो बहुत लोग बोलेगा साइड प्लीज़। तो साइड प्लीज़ का मतलब हो गया ऐसे हम साइड हो गए या <laughs> चला गया फिर सोच हो गया, तो ये साइड ई वाला साइड हो गया कि नहीं। तब हम लोग उसे बोलते हैं मेक अ रूम प्लीज़, है कि नहीं, मेक अ रूम प्लीज़, थोड़ा सा घसकेंगे आप, उसको इंग्लिश में हम लोग बोलेंगे मेक अ रूम प्लीज़, है कि नहीं। अब रूम का मतलब कमरा ही नहीं होता, रूम का मतलब जगह भी होता है। जैसे आप कमेंट्री देखते होंगे तो वहाँ पर अक्सर देखते हैं विराट कोहली खेलता है, ऐसे क्रिकेट खेल रहा है, अब वो ऐसे करके मारा तो कमेंट्री कमेंटेटर बोलता है ना भाई कि विराट कोहली ये वाला शॉट बहुत मस्त खेलते हैं, रूम बनाकर खेलते, तो रूम बनाकर खेलते इसका मतलब ये थोड़ी कमरा बनाता है तुरंत, तुरंत थोड़ी तुरंत बोले ए सहवाग तो दौड़ के सीमेंट लाओ भाई, ए धोनी धोनी तो एक किलो छाड़ा लाओ, ऐसा तो नहीं भाई कमरा नहीं ना बना रहा है, तो वो जगह बोलते हैं कि नहीं। तो इसे क्या बोलेंगे, थोड़ा सा जगह दो, तो मेक अ रूम प्लीज़। दूसरा वर्ड ये है कि दरवाज़ा लगा दो, ये तो सब जानता है, क्लोज द डोर, बहुत लोग बोलता है शट द डोर, चलो ठीक। अब हम वही बोलेंगे कि दरवाजा का कुंडी लगा दो, तो दरवाजा का कुंडी लगा दो। अब कुंडी बहुत लोग कुंडी समझता, बहुत लोग छिटकी नहीं समझता, है कि नहीं। तो अगर हमें बोलना है कि दरवाजा का कुंडी लगा दो या फिर छिटकी नहीं लगा दो, तो इसे इंग्लिश में क्या बोलेंगे, तो इसे हम बोलेंगे Bolt the door, bolt the door. अक्सर अभी क्या कोविड का चक्कर में क्या सर्दी हो रहा, कोविड है, सर्दी हो रहा, कोविड है कि नहीं? अब सर्दी में तो चलिए ठीक है, हम बोलेंगे आपका नाक बह रहा है। अब आपका नाक बह रहा है तो कैसे बोलेंगे भाई? अब ऐसा थोड़ी, एक्चुअली हम लोग का ना बोलने का लहजा होता है, नाक नहीं बह रहा, नाक में बह रहा है, ऐसा थोड़ी नाक बहते बहते ऐसे आ गया यहाँ सांस ले रहे, ऐसा तो कोई बात नहीं, नाक यही है कि नहीं, यही फिर ही लोग बोलता है कि नाक, आपका नाक बह रहा है, तो आपका नाक बह रहा है का होगा your nose is running. Ji running दौड़ना वाला मतलब ही रनिंग होगा, मगर यहाँ पे यही बनता है your nose is running. अब मेरा नाक बह रहा है तो my nose is running. Hopes आपको समझ में आ गया होगा।
ठीक है जी, thank you.